हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ तुलिका और Cookwithtulika में आपका स्वागत है। आज मैं बनाने वाली हूँ बहुत ही हेल्दी और टेस्टी प्लेटर। तो आप इसे बच्चों के टिफ़िन में दें या फिर आप इसे ब्रेकफास्ट में खाएं, या अगर आप वेट लॉस जर्नी पर हैं तो उसमें भी आप इसे गिल्ट फ्री होकर खा सकते हैं। ये बनाना बहुत ही इजी है और बहुत ही कम समय में ये सारी चीज़ें बनकर तैयार हो जाती हैं। तो चलिए रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ मैंने एक कटोरी मखान लिया है और एक कटोरी मैंने स्प्राउट्स लिया है। और स्प्राउट्स में मैंने एक हरी मिर्च, आधा टुकड़ा अदरक का और थोड़ी सी धनिया की पत्ती की डंठल डाली है और एक चम्मच मैंने इसमें दही डाला है और इसका बिल्कुल स्मूथ सा एक पेस्ट बनाकर तैयार कर लिया है। अब इसमें मैंने थोड़ा सा नमक और थोड़ा सा इनो ऐड किया है। आप चाहें तो इनो ऐड करें या ना भी करेंगे फिर भी ये बहुत अच्छा बनकर तैयार होगा। अब मैंने एक अप्पम पैन लिया है और उसमें मैंने थोड़ा सा घी डाला है। आप देख सकते हैं कि मैंने कितना सा घी डाला है। अब इसमें सारे बैटर को हम डालकर और इसका अब हम अप्पम बना लेंगे। तो ये काफ़ी सॉफ्ट होता है। जब ये एक तरफ से सिक जाए फिर हम इसे दूसरे तरफ से टर्न करेंगे। और आप देख सकते हैं कि ये कितनी अच्छी तरह से फूल रहा है और ये भी देखिए कि ये कितना सॉफ्ट है। तो इसे हम चम्मच की सहायता से थोड़ा सा हम इसे आराम से इसको पलटेंगे और फिर सारे अप्पम को हम इस तरह से टर्न कर देंगे और इसका एक शेप दे देंगे। तो आप बिल्कुल भी परेशान ना हो कि इसका शेप ख़राब हो जाएगा। जब ये सिक कर तैयार होगा तो बिल्कुल गोला गोला और बहुत ही अच्छे से शेप में बनकर तैयार होगा। तो देखिए हमारा अप्पम जो है मैंने सबको इस तरह से टर्न कर दिया है और सब में मैंने थोड़ा थोड़ा घी ऊपर से और डाल दिया है ताकि ये अच्छी तरह से क्रिस्प हो जाए और अंदर तक सिक जाए। तो आप देखिए ये कितनी अच्छी तरह से बिल्कुल गोला गोला अप्पम बनकर तैयार हो गया है। आप इसे बच्चों के लंच में दें, वो बहुत ही प्रेम से और शौक़ से खाएंगे और काफ़ी हेल्दी भी है और बहुत समय तक पेट भी भरा रहेगा। तब यहाँ मैंने एक पैन लिया है, उसमें मैंने आधा चम्मच घी डाला है और एक चम्मच मैंने इसमें वाइट वाली तिल डाली है। तिल डालने के बाद मैंने इसमें एक कटा हुआ टमाटर और दो प्याज लिया है, उसे इस तरह से बड़े-बड़े टुकड़ों में कट करके डाला है। और यहाँ मैंने कुछ बीन्स लिए हैं, तो बीन्स को मैंने हाफ बॉयल कर दिया है, फिर इसमें मैंने डाला है। अब हम इसे सौटे करेंगे। अब मैंने इसमें थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर डाला है और स्वादानुसार नमक ऐड किया है।
अब इसे भी हम दो से तीन मिनट के लिए इस तरह से भून लेंगे। उसके बाद इसमें हम थोड़ा सा एप्पल विनेगर ऐड करेंगे। इससे वेजिटेबल का टेस्ट भी अच्छा होगा और अगर आप वेट लॉस जर्नी पे हैं तो आपको बहुत समय तक कुछ खाने की क्रेविंग नहीं होगी। तो इस तरह से मैंने वेजिटेबल्स को भी सौटे कर लिया है। अब हम इसका प्लेटिंग करते हैं। आई होप आज की हेल्दी और टेस्टी रेसिपी आप लोगों को अच्छी लगी होगी। रेसिपी अच्छी लगे तो please like, share and comment ज़रूर करें और मेरे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब भी कर लें। तो देखिए प्लेट में मैंने क्या-क्या रखा है। सबसे पहले मैंने इसमें अप्पम रखा है, एग रखा है, एप्पल रखा है और फिर जो हमने से वेजिटेबल सौटे किया है उसको डाला है। इस तरह से हमारा एक परफेक्ट ब्रेकफास्ट या फिर बच्चों का आप tiffin कहें या आप इसे लंच में खाएं, ये एक परफेक्ट मील है। तो आप लोग भी इस रेसिपी को ट्राई करें, बनाएं और खाएं और खूब सारा एंजॉय करें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए take care and bye bye.